मेरी मानिएगा इस अपॉर्चुनिटी को अपने हाथ से मत जाने दीजिएगा। ऐसी बहुत ही कम अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जो कि इतनी ईजी होती हैं अप्लाई करने के लिए, स्पेशली वो जिसमें कोई आपको फीस भी नहीं देनी होती। ऐसा प्रोग्राम एक पहले भी आया था, बड़े लोगों ने मिस कर दिया था। उसके बाद अभी भी मेरे को मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि सर ये विंडो क्लोज हो गई है। भाई मैंने उस टाइम पे ही आपको बोला था कि ये बहुत ही लिमिटेड अपॉर्चुनिटी है, इसको जितनी जल्दी हो सके आप अप्लाई कर दो, कुछ नहीं पता ये अपॉर्चुनिटी कैसे कब बंद हो जाए। और वही हुआ, वो अपॉर्चुनिटी अब बंद हो गई है। अब वो गलती सेम इस जगह मत कर देना। इस जब मैंने आपको बोल दिया कि ये अभी अपॉर्चुनिटी खुली हुई है तो झट से जाके जैसी वीडियो देख लोगे तो इस पे एक दो दिन भी ले सकते हो, एक दो दिन में इस पे अप्लाई कर देना बस। इसमें अप्लाई करना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आपको किसी कंसल्टेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को देख लेना, अच्छे से समझ लेना और इसमें अप्लाई कर देना। अभी तो ऐसा टाइम चल रहा है कि हाँ express entry में भी नंबर आएगा कि नहीं आएगा हमें कुछ नहीं पता। आपको भी पता है लेटेस्ट express entry का स्कोर जो आया है वो आया है फाइव हंड्रेड थर्टी वन। ये फाइव थर्टी वन लाने वाले कैंडिडेट्स बस वही हो सकते हैं जिनको या तो प्रोविंस से कोई नॉमिनेशन मिली है या जिनके पास दो तीन साल का कनाडा में वर्क एक्सपीरियंस है और उसके पॉइंट्स उन्होंने ग्रैब कर लिए हैं। अब आप चाहे अफ्रीका में हो, यूरोप में हो, सेंट्रल एशिया में हो, साउथ एशिया में हो, मिडिल ईस्ट में हो, अमेरिका में हो, साउथ ईस्ट एशिया में हो या फिर ईस्ट एशिया में हो, आप दुनिया के किसी भी कोने में हैं, आप इस वर्चुअल फेयर या जॉब फेयर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस जॉब फेयर रिलेटेड पांच इवेंट्स होने थे जिसमें से एक इवेंट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और चार अभी रिमेनिंग है। तो जो भी मैं वीडियो में डेट्स बताऊंगा उसको ध्यान से देख लीजिएगा और मेक श्योर करिएगा आपकी डेट मिस ना हो जाए। अभी जो वर्चुअल इमिग्रेशन या जॉब फेयर की मैं बात कर रहा हूं इसके की बेनिफिट्स आपको बता देता हूं। पहला तो है कि आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा एम्प्लॉयर्स का जो कि आप ही की फील्ड में हायर कर रहे हैं। दूसरा, आपको एम्प्लॉयर्स के साथ नेटवर्क करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तीसरा, आपको अपना रेज्यूमे वहां पे डायरेक्ट भेजने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। चौथा, आपको लाइव इमिग्रेशन प्रोग्राम जो कि एक इंफॉर्मेशन सेशन होगा newfoundland and labrador की तरफ से, वो आपको अटेंड करने को मौका मिलेगा। उसके अलावा आपको न्यूफाउंडलैंड और लैब्राडोर में क्या क्या स्टेप्स होते हैं माइग्रेट करने को और आप कैसे इजीली इमिग्रेट भी कर सकते हैं उसके बारे में आपको नॉलेज मिलेगी। उसके अलावा आपको आपकी वहां की लिविंग, लाइफस्टाइल, जॉब, सैलरीज के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी। अभी आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यार इतना बड़ा फेयर है, इत, इतनी सारे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, I am sure उसकी कोई फीस होगी। नो, इसकी कोई फीस नहीं है, ये एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। देखिए अपॉर्चुनिटीज तो वही है जिसके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले और उसको ग्रैब कर ले। मैं फिर से वही कहूंगा, ये अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल हाथ से मत जाने दीजिएगा। कुछ नहीं पता कौन सी ऑर्गेनाइजेशन को आपका रिज्यूमे पसंद आ जाए और इंटरव्यू शेड्यूल हो जाए, क्योंकि होना भी वर्चुअली है। नाउ इस अपॉर्चुनिटी का one of the best part है कि आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलता है immigration and multiculturalism office of Newfoundland and Labrador का, जिसमें आपकी दिमाग में अगर कोई भी क्वेरीज हैं या कोई भी क्वेश्चंस है आप उनसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। तो अब न्यूफाउंडलैंड और लैब्राडोर का आपको पास डायरेक्ट एक्सेस भी है। अगर आपको पीआर रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है या उसके पाथवेज के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको डायरेक्टली मेल कर देना है।
attraction at G O V dot N L dot C A पे। उसके अलावा इनका पोर्टल जब आप एक्सेस कर रहे हैं अपना रिज्यूमे को अपलोड करने के लिए या फिर रजिस्टर करने के लिए या अपनी एप्लीकेशन को अप्लाई करने के लिए, जो भी डिफिकल्टी आप फेस कर रहे हो आप इस ईमेल आईडी पे फॉरवर्ड कर सकते हैं, जो कि है Newfoundland and Labrador four at get V fairs dot I O. अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आपको जरूर पता होनी चाहिए। ये डेट्स आपके इवेंट रिलेटेड है, किस दिन होने वाला है। पहला तो है आपका अक्टूबर पच्चीस दो हज़ार तेईस, जो कि अफ्रीका में ये कवर किया जाएगा और इसका टाइमिंग है six P M at West Africa time. दूसरा है हमारा नवंबर सोलह ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, जो कि यूरोप एंड सेंट्रल एशिया में होगा at seven P M, it's an Irish standard time. तीसरा है जनवरी twenty four twenty twenty four, जो कि मिडिल ईस्ट और साउथ एशिया भी कवर होगा, जो कि छह बजे है एट गल्फ स्टैंडर्ड टाइम। और चौथा मार्च सताईस दो हज़ार चौबीस, जो कि अमेरिका पार्ट कवर करेगा seven P M Eastern standard time. आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इसका एक इवेंट ऑलरेडी हो चुका है, तो ये रिमेनिंग चार इवेंट्स है जिसकी डेट्स मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली है। तो अब आप जो भी कॉन्टिनेंट में रहते हैं उस कॉन्टिनेंट के हिसाब से ये डेट को आप नोट कर लीजिए ताकि आपसे ये इवेंट बिल्कुल भी मिस ना हो जाए। Now Newfoundland और लैब्राडोर में आप क्यों जाएं, कुछ फैक्ट्स आप जानेंगे तो आप भी शौक हो जाएंगे, जैसे मैं हो गया था। दो हज़ार बाईस में एक सर्वे किया था स्टैटिस्टिक्स कनाडा के द्वारा, जिसमें पता चला the most happiest province in Canada is Newfoundland and Labrador. It means जितनी भी प्रोविंसेस कनाडा में उनमें जो जितने भी लोग रहते हैं, जो newfoundland एंड लैब्राडोर में लोग रहते हैं, वो सबसे खुश हैं उसकी फैसिलिटी से या उनकी जॉब अपॉर्चुनिटी से। इसके अलावा एक और चीज पे जरूर ध्यान रखिएगा, अक्टूबर वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री जो कि तीन दिन बाद होने वाला है, उस डेट में ये न्यू अपना मिनिमम वेज और इंक्रीज करने वाले हैं, जिसपे आप नजर बना के रखिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि अब मिनिमम वेज इस प्रोविंस में कितनी रहेगी। अब इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात आती है कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। देखिए, आपको इस लिंक पे जाना है, इस लिंक पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन अपना कर लेना है। घबराइए नहीं, इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा ताकि आप इजीली उसको एक्सेस कर सकें। अब इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ये बहुत ही ईजी है फिल करने के लिए। आपको बस अपना नेम, ईमेल आईडी, कंट्री, आपकी क्या एजुकेशन है, आपका वर्क एक्सपीरियंस क्या है, सीवी जो है उसको अपलोड कर लीजिएगा। अब जब आप सीवी को अपलोड कर लीजिएगा तो वहां पे एक लिंक आपको दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं, इसको आप क्लिक करेंगे तो ये दो पेज का फॉर्मेट है। इन्होंने क्लियरली एक्सप्लेन किया हुआ है कि आपको सीवी में क्या इंक्लूड करना है, क्या नहीं इंक्लूड करना है। इसके ऊपर मैंने एक खुद भी वीडियो बनाई थी, जो कि लिंक अभी आपको आई बटन में दिख रहा होगा कि रिज्यूमे के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं है इंपॉर्टेंट। मगर आप इस अटैचमेंट को डाउनलोड कर लेंगे तो इसमें आपको क्लियरली इंफॉर्मेशन आराम से समझ आ जाएगी कि आपको रिज्यूमे किस हिसाब से बनाना है। इसमें ये भी मेंशन क्लियरली किया हुआ है कि आपका रिज्यूमे वन या टू पेजेस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फोटोग्राफ तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो ध्यान रखिएगा उसमें जो भी जो मेंशन है वो आप उसको उसी हिसाब से रिज्यूमे को अपलोड करें। जब न्यू ब्रंसविक का फेयर आया था तब भी उन्होंने बताया था कि कुछ ये चीजें हैं जिसका आपने रिज्यूमे के लिए ध्यान रखना है। वही सेम चीज न्यू फाउंडलैंड भी बता रहा है कि ये कुछ चीजें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। तो कम से कम आपको इससे ये तो आइडिया हो गया कि कनाडा के लिए जब रिज्यूमे बनाना होता है तो उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए। उसके अलावा आपके लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी डिटेल्स वो मांगेंगे, अगर आपने दिया हुआ है आप येस करके उसमें जितने भी आपके बैंड आए हैं वो मेंशन कर दीजिए, अगर नहीं दिया हुआ है तो आप नो कर सकते हैं।
और ये सब करके बस आपको सबमिट का बटन दबा देना है। अब जब ये इवेंट होने वाला होगा उससे कुछ दिन पहले आपको newfoundland and labrador से खुद ही ईमेल आ जाएगी आपको याद दिलाने के लिए कि इस दिन आपका इवेंट है, ताकि आप इवेंट को मिस ना कर दें। उस ईमेल में जो भी लॉगिन डिटेल्स हैं या फिर इवेंट को कैसे अटेंड करना है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन उसमें मेंशन होगी। उसके अलावा अगर आप वाकई सीरियस है कनाडा जाने के लिए, देखिए दो तीन सजेशन है जो मैं आपको बताऊंगा और उसको आप अगर कर लेंगे तो बेटर, नहीं तो आज नहीं तो कल वो आपको करने ही पड़ेंगे। पहला तो ये है कि आप अपनी एजुकेशन का ई सी ए करा लीजिए, ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी एजुकेशन की इक्विवेलेंसी कनाडा के हिसाब से कितनी है। दूसरी चीज, आप अपना लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी जो कि आईएल्ट्स का एग्जाम है वो भी जरूर दे दीजिएगा, नहीं तो आज तो कल उसकी रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी ही पड़ेगी। अगर newfoundland labrador में आपका सिलेक्शन हो गया तो वो भी आपसे आईएल्ट्स के स्कोर मांगेंगे, आपसे ई सी ए की डिटेल्स भी मांगेंगे। और अगर आप जानना चाहते हैं कि अपने express entry में पचास पॉइंट्स को कैसे इंक्रीज करें बिना कोई फ्रेंच का एग्जाम दिए हुए और ना ही कोई L M I L M I A की सपोर्ट से, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। पर एक चीज का ध्यान रखिएगा, this video is not for everyone. और उसके अलावा आप और कोई भी पीएनपी की इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट भी आपके डिस्क्रिप्शन पे है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप जाके अपनी प्रोविंस की प्रेफरेंस के हिसाब से उस पीएनपी की इंफॉर्मेशन आप ग्रैब कर सकते हैं। Well, thank you so much for watching the video. I hope you liked it and I'll see you very soon. Bye bye.